प्रिय दर्शकों, आज हम आपको एक ऐसी औषधि से रूबरू करवाने वाले हैं जिसके सेवन से आपके शरीर में या आपके बदन में आग या उत्तेजना उत्पन्न हो जाती है। ये औषधि बहुत ही गर्म मानी जाती है। अगर आप इसका सेवन रात को कर लेते हैं तो आप रात भर करवटें बदलते रहेंगे। तो ये औषधि इतनी गर्म और उत्तेजक मानी जाती है। तो जो आप औषधि देख रहे हैं इसको तोदरी सफ़ेद के नाम से जानते हैं। इसका बॉटिकल नाम Matthnola Incena है। आप अपने क्षेत्र में इसको किस नाम से जानते हैं या इसका सेवन कौन सी बीमारी में करते हैं, आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। इस वनस्पति का मूल उत्पत्ति स्थान पश्चिमी यूरोप और भूमध्य सागर प्रांत माना जाता है, मगर अब ये औषधि भारतवर्ष के बगीचों में भी बोई जाती है। इसका पौधा 30 सेंटीमीटर से लेकर 60 सेंटीमीटर तक लंबा होता है। इसके पत्ते लंबे, फूल बैंगनी तथा लाल रंग के होते हैं। इसकी फलियां 7 से लेकर 10 सेंटीमीटर तक लंबी होती हैं, जिसमें मसूर के दानों के समान छोटे, चपटे और चौड़े बीज भरे हुए रहते हैं। इन बीजों की तीन प्रजातियां पाई जाती हैं, लाल, पीली, सफ़ेद। सफ़ेद बीज लाल और पीले बीजों से कुछ बड़े होते हैं। औषधीय दृष्टि से पीले रंग के बीज गुणकारी माने जाते हैं। यूनानी मतानुसार ये औषधि दूसरे दर्जे की गर्म और खुश्क मानी जाती है। इसके बीज काम शक्तिवर्धक, धातु को पुष्ट करने वाले, शरीर को मोटा करने वाले होते हैं। इसके सेवन से काम इंद्रियों में बहुत उत्तेजना होती है, गालों का रंग गोरा होता है, आवाज़ साफ होती है, खांसी मिटती है। इसको पानी में पीस कर लेप करने से आपकी सूजन भी बिखर जाती है तथा शहद में मिलाकर चाटने से आपके फेफड़ों में जमा हुआ कफ भी बाहर निकल जाता है। इसको आप एक पोटली में बांधकर और गाय की दूध की कढ़ाई में आप डालकर उस दूध को खौलाएं और उसको पीने से आपको बहुत ही काम उत्तेजना पैदा होती है। आप रात भर इधर से उधर करवटें बदलते रहेंगे। इसके बीजों को 6 ग्राम की मात्रा में लेकर आप उसमें 9 ग्राम शक्कर मिलाकर देने से स्त्रियों के स्तन में बहुत ही दूध बढ़ जाता है। साइटिका और पीलिया रोग में भी ये काफ़ी मुफीद साबित होती है। साहिब कलीम के मतानुसार ये बदन में काफ़ी तरी पैदा करती है, आमाशय और आंतों की सर्दी को ये मिटाती है, हाजमे को बढ़ाती है। इसको पीसकर लेप करने से आपके कमर या पीठ पर होने वाले फोड़ों की सूजन और अंडकोश की सूजन भी ये दूर कर देती है। इसको शहद में पीसकर आँख पर लगाने से आपके आँखों का जख्म भी बहुत जल्दी अच्छा होता है और मैल भी साफ हो जाता है। इसका काढ़ा शराब के साथ पीने से विष के उपद्रव मिटते हैं।
तो इसका सेवन करने से पहले आपको बहुत ही सावधानी रखनी पड़ती है, क्योंकि ये काफ़ी गर्म और उग्र औषधि मानी जाती है। तो इसका सेवन आप ज़्यादा दिनों तक या ज़्यादा मात्रा में आप ना करें। इसका सेवन किसी वैद्य या चिकित्सक के अनुसार आप कर सकते हैं। यदि आप इसका सेवन अधिक मात्रा में और अधिक दिनों तक करते हैं तो आपके जो पेट की अंदरूनी अंग हैं उनको ये नुकसान पहुंचा सकती है। तो इसकी साधारण मात्रा आप 6 से 9 मासे की मात्रा में ले सकते हैं, मगर जहर के उपद्रव को दूर करने के लिए इसकी मात्रा आप 10 से 15 मासे तक आप ले सकते हैं। इस औषधि के गुण बाहिमन सुर्ख और बाहिमन सफ़ेद की तरह ही होते हैं। तो इस प्रकार आप तोदरी सफ़ेद का प्रयोग करके इन तमाम बीमारियों से छुटकारा पा सकते हैं। तो आप इस तोदरी सफ़ेद की महत्वपूर्ण जानकारी अपने मित्रों और दोस्तों में ज़रूर शेयर करें ताकि वो इसका लाभ उठा सकें। तो ऐसी ही जानकारियों के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को आप ऑल पर क्लिक करें। तो हम कल फिर मिलेंगे एक नई औषधीय जानकारी के साथ। आप हमारे साथ अंत तक बने रहे, उसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।